आज हम जीरावला पर्शुनाथ हैं लोग कहते हैं कि यहां जो प्रार्तनाय करते हैं न सबकी मंजूर होती है जीरावला पर्शुनाथ भगवान की जैए मैं आज आपको एक ऐसा प्यारा किस्सा लेके आया हूँ कि आपके दिल को चूलेगा डॉक्टर शेलेश महता बरुड़ा में हार्ट के इतने बड़े स्पेस्लिस्ट रोज पांस से दस तस ऑपरेशन करते थे और दो तो तिन-तिन महिना ऑपरेशन की लाइन लगी रहती एक बार क्या हुआ एक दंपती जिनकी चे साल की बिटिया थी वो दोनों आये डॉक्टर शेलेश महता के पास इतने चोटे-चोटे बच्चों का केस डॉक्ट साब बहुत कम देखते थे उस दिन देखा तो डॉक्ट साब से रहा नहीं गा डॉक्ट साब ने बोला के 70% डिस के अगर आप नहीं भी कराएंगे ओपनार्ट सर्जरी तो तीन मेने बाद यह बच्ची आपकी नहीं रहेगे अब वह एकलोती बिटिया पर माबाप की बहुत प्यारी माबाप ने बोला सर्भी टेक दा चांस हम बच्ची का ऑप्रेशन उसकी डॉक्टर शेलेश मैता कोई ब मानने वाले आदमी नहीं उनके मन में क्या है को हॉस्पिटल इस माई टेंपल और पेशेंट इस माई गॉड वह इस टाइप की आदमी थे छोड़ा नास्तिक टाइप सुनिये सरकानी बच्ची की मा बड़ी आस्तिक और बड़ी प्यारी रोज उस बच्ची को नहलाती दु टीपी में थी तो डॉक्ट साब से वो गुल मिल गई तो डॉक्ट साब एक दिन बोला कि तुम चिंता मत करना तो उसने बोला मेरी माने मुझे बोला है कि मेरे दिल में भगवान है इसलिए मुझे कुछ नहीं होगा डॉक्ट साब भी देखते चकित रहे गए जिस दिन बोला वापीश सिल दो और ग्लाउज खोल दिये और उस समय डॉक्ट साब पहले बार बैटे बैटे बोले कि यह बच्ची है बगवान तुमारे उपर भरोसा करती है नजाने कितने लोग तुमारे उपर भरोसा करते हमको मालूम नहीं तुम हो या नहीं पर अगर तुम हो तो आज कुछ ऐसा करके दिखा दो जो मेरे से तो असंभव था अगर आप कुछ कर सको तो फिर आपका मैं मान जाओ और इतने में तो जूनियर आटिस बोला सर ब्लड आ गया इतने में तो जूनियर वह वह डॉक्टर बोला कि सर ब्लड आ गया और आप सुनके ताजूब कर अगला आपके बच्ची का दिल धोर धंबोर है अगला साथ साल देखने की सुर्थ नहीं अगला वो डॉक्ट साप ने फिर पूरे एक सेमिनार में बोला कि उसके बाद मैंने हॉस्पिटल में है न बहुत बड़ी फ्रेम लगाई भगवान की और वहां जाके हाथ जोड़के म मैं तो दो हाथ वाला हूँ मेरे से जितना होता है वो मैं करता हूँ तो हजार हाथ वाला है तो मेरी प्रार्थना तुझार सामने है तुम को जो अच्छा लगे तुम करना और मेरे दुनिया देखि cessar बच्चों में आने वाले अपने पीडियों में सब संस्कार दीजिए कि कम से कम बारा मिनिट प्रार्थना करें जो भी करो आप जिनको भी मानते हैं उनकी प्रार्थना कीजिए प्रार्थना में बहुत ताकते बोलो जिरावला परशनाद भगवान की जै